हाय दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही कॉमन फ्रैक्चर इन एल्डरली के बारे में, जिसे हम बोलते हैं intertrochanteric fracture of femur in adults. तो दोस्तों, इंटरट्रोकेंट्रिक एरिया thigh bone यानी कि फीमर बोन में होती कौन सी है? सबसे ऊपर का हिस्सा thigh bone का, जहाँ से नेक ऑफ द फीमर अपने शाफ्ट यानी कि thigh bone के साथ जुड़ती है, इसे बोलते हैं intertrochanteric region of the femur. अब दोस्तों, ये यूजली फ्रैक्चर होती थोड़ी elderly patients में है, एल्डरली लोगों में है। यूजली इसकी age group more than 50 years होती है। यंग लोगों में भी हो सकती है, लेकिन इसमें थोड़ी एसोसिएटेड पैथोलॉजी कई बार इसमें पाई जाती है कि ऊपर पैथोलॉजी हो, इसके बाद ये फ्रैक्चर हो रही हो। ये बहुत ही ट्रिवियल ट्रॉमा के बाद भी फ्रैक्चर हो जाती है। ट्रिवियल ट्रॉमा यानी कि ये इतनी हल्की चोट, जैसे कि सिर्फ अगर किसी की बोन बहुत वीक है और वो अगर बेड पे करवट ले रहे हैं, टर्न कर रहे हैं, इसके बाद भी इंटरट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर डॉक्यूमेंटेड है। और इसके और दूसरे कारण जैसे कि बहुत कॉमनली घर पे slip on a wet floor, bathroom में, अपने बेडरूम में स्लिप कर गए, थोड़ी डिसबैलेंस होके बेड से उतरे, थोड़ी सी डिसबैलेंस हुए, स्लिप कर गए, गिर गए, इसकी वजह से यूजली इंटरट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर एडल्ट्स में होती है। जब भी कभी ऐसी इंजरी होती है दोस्तों कि कोई भी पेशेंट घर पे स्लिप हो गए, तो सबसे पहले आपको उनको बेड पे लिटाना चाहिए। लिटाने के बाद अगर पेशेंट कंप्लेन कर रहे हैं कि उनके हिप रीजन, थाई के ऊपर वाले हिस्से में एंड बटक्स वाले रीजन में उनको दर्द हो रही है, तो सबसे पहली साइन जो आपको देखनी चाहिए वो ये कि नॉर्मली जब हम लेटते हैं हमारी फुट थोड़ी आउटवर्ड की तरफ डेविएटेड रहती है। अगर इंजर्ड लेग, मान लेते हैं इस केस में राइट लेग इंजर्ड है, इंजर्ड लेग थोड़ी ज़्यादा, इसकी फुट थोड़ी ज़्यादा बाहर की तरफ रोटेटेड है as compare to the normal and little toe यानी कि पैर का बाहर वाला हिस्सा अगर बेड तक टच करने तक जा रही है बाहर, इसका मतलब थोड़ी ये इसके फेवर में जाती है कि ये इंटरट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर फीमर हो सकती है। ऐसे कंडीशन में आपको वेट नहीं करना चाहिए, आपको असिस्टेंस के लिए कॉल करना चाहिए एंड आपको हॉस्पिटल जाके डॉक्टर से मिलना चाहिए। डॉक्टर थोरो असेस करने के बाद एक एक्सरे कराएंगे। एक्सरे करने के बाद उसमें पॉसिबिलिटी है कि इंटरट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर फीमर आए। Intertrochanteric fracture femur in elderly में हमारा गोल ऑफ ट्रीटमेंट क्या होता है? Our goal of treatment is to mobilize the patient as early as possible. हम चाहते हैं कि वो जितने जल्दी खड़े हो जाएं अपने पैरों पे और अपने आप अपना काम एटलीस्ट खुद से कर लें, तो इससे अच्छा कुछ नहीं होता। क्योंकि अगर पेशेंट बहुत दिनों तक बेड पे लेटा रहना पड़ रहा है किसी भी कारण से, मान लेते हैं फ्रैक्चर की वजह से, मान लेते हैं हम किसी कारण से ऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं, तो भी और बाकी चीज़ों के फ्लेयरअप होने की संभावना बढ़ जाती है।
पहला, सिस्टमिक डिजीजेस जैसे कि डायबिटीज़ फ्लेयर अप होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ब्लड प्रेशर बढ़ने के चांसेस और ज़्यादा हो जाते हैं। दूसरा, बहुत लंबे समय तक लेटे रहने से पैरों की वेन्स में ब्लड क्लॉट होने की संभावना बढ़ जाती है, जिसे हम बोलते हैं deep vein thrombosis. Deep vein thrombosis की वजह से लोकल कॉजेज़ या लोकल कारण यानी कि पैरों में काफ मसल में दर्द होना, स्ट्रेच करने पे दर्द होना, पैरों में सूजन आना ज़्यादा होती है। इसके अलावा अगर मान लेते हैं वो क्लॉट वहाँ से डिसलॉज हो जाती है तो वो थोड़ी ख़तरे की घंटी होती है, वो थोड़ी जानलेवा भी होती है। तो इस प्रॉब्लम से भी बचा जा सकता है अगर हम जल्दी मोबिलाइज़ कर दें तो। तीसरा, अगर पेशेंट बहुत दिन तक बेड पे लेटे रहते हैं तो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर आता है इसमें फैमिली एंड रिलेटिव्स के ऊपर डिपेंडेंसी। ये एक छोटी सी चीज़ है, लेकिन एक बेड रिडन पेशेंट को एक अलग से अटेंडेंट चाहिए होती है 24 फोर आवर केयर करने के लिए, वॉशरूम के लिए, मोशन के लिए, उठना बैठना, खिलाना, सुबह सुबह उठ के ब्रश कराना। तो सबसे बड़ी चीज़ है कि इस चीज़ से जल्दी ऑपरेशन करके पेशेंट अपने आप वॉशरूम जा सकें, आ सकें, अपना काम खुद कर सकें, तो एक डिपेंडेंसी हट जाती है। तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है मेरे हिसाब से दोस्तों कि इसमें पेशेंट जितने जल्दी खड़े होकर अपना काम करने लगे, इससे अच्छा कुछ नहीं होता। और लास्ट दोस्तों, लंबे लेटे रहने से आप सबको पता होगा कि बेड सोर की प्रॉब्लम बहुत कॉमनली होती है एंड ये bed sore usually pressure areas पे होते हैं लेटे रहने से, यानी कि ग्लूट्स में, हील में, एक तरफ लेटे रहने से ट्रोकेंट्रिक रीजन में एंड ऊपर की तरफ शोल्डर ब्लेड्स के रीजन में बेड सोर होने की संभावना बढ़ जाती है। थोड़े elderly patients में यूजली कई बार लोग डायबिटिक भी होते हैं तो इसमें घाव भरने की संभावना कम हो जाती है। तो इसलिए ये पॉसिबिलिटी हो ही ना कि बेड सोर बने और फिर हमें उसे बहुत लंबे समय तक ड्रेसिंग करानी पड़े, फिर उसकी सफाई करानी पड़े। तो पेशेंट जितने जल्दी खड़े होकर अपने काम खुद करें और चलने लगें, इससे अच्छा कुछ नहीं होता। तो हमारा goal of treatment in intertrochanteric fracture is early mobilization of the patient. अब इंटरट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर फीमर में जो ट्रीटमेंट होती है दोस्तों, वो यूजली डिटरमाइन होती है कि ये किस क्लासिफिकेशन में फिट बैठती है। बहुत सारे क्लासिफिकेशन है, हम इसे सिंप्लीफाई करने के लिए सिर्फ दो चीज़ों पे डिस्कस करेंगे, unstable fracture and stable fractures. Intertrochanteric fracture में stable fractures and unstable fracture में ट्रीटमेंट में पहले ज़माने में यूजली डीएचएस यानी कि dynamic hip screw and proximal femoral nail ये गोल्ड स्टैंडर्ड थी एंड स्टेबल फ्रैक्चर में ये अभी भी गोल्ड स्टैंडर्ड है, अभी भी बहुत अच्छा काम करती हैं एंड रिजल्ट्स इनके अच्छे हैं। इसके बाद एक और नई इम्प्लांट आई दोस्तों, जिसे हम बोलते हैं proximal femoral nail A two, short form में P F N A two बोलते हैं। P F N A two में यूजली इसके ऊपर के हिस्से में जो पहले D H S and P F N में नॉर्मल पी एफ एन में स्क्रू जाते थे, इसमें ऊपर स्क्रू नहीं जाती, इसमें एक हेलिकल ब्लेड प्लेट जाती है।
अब इसमें आ, कुछ सालों से P F N A two has become gold standard for both unstable and stable fractures. इसके बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। सबसे पहला तो इसमें जो हेलिकल ब्लेड प्लेट स्क्रू जाती है नेक तक और हेड तक, वो कटआउट होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। इसकी बैकआउट होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। इसमें ये जो नेल लगती है, ये लगती है मेडुलरी कनाल के बीच में। डीएचएस प्लेट जो लगती है वो लगती है फीमरल शाफ्ट के बाहर। तो इसमें हम लोग चलना जल्दी शुरू करवा सकते हैं पेशेंट को। चलना जल्दी शुरू कराने का मतलब अगले दिन से भी पेशेंट कई बार चल सकते हैं एंड वॉकर के सहारे उनका वॉशरूम जाना आना शुरू हो जाता है। इसकी जो फिक्सेशन है वो बायोमैकेनिकली थोड़ी स्ट्रॉन्ग मानी जाती है as compare to the previous generation implants. Video देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। आपकी कोई भी क्वेरी हो इसके लिए आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए, हम इस पर ज़रूर रिप्लाई करेंगे। धन्यवाद दोस्तों। Do like, share and subscribe and press the bell icon. Thank you.